हेई गाईज वेलकम बेक टो चैनल सब्सक्राइब आज किस वीडियो में मैं आपको पता हूँ कि आप किस तरह से पैन का यूज़ करके शेड कर सकते हैं मैंने लास्ट मेरा जुसके स्केच्च ड्रोर किया था एक उसमें मैंने अल्ली पैन का यूज़ करकी जो आइंस्टाइ होती है जैसे कि लाइट एक स्टूर्ट टू डार्क घ्रक रोटी है फैंसिलो में लगरेट शेर एक्सरानुक्त आयुज नहीं गर सकते श्राइण ज्टू जिसके बार मैनेपे स्टाइब 2023 करना है और मैने पहलेभीडियो बना के बमता इसमें इस्टेह से पिको यूज़ि तो बाकि इस विडियो में बता हूं आपको अच्छे से किस तरह से हमको है चींग कर शेचंग कर शकते या फिर only एक ही टाइप की हैच का भी ऊजसंग पाईंग ने एक रिरक्शिन में जो मांना को बदा था मेरी शेडिंल वाली वीडियो में आप क्रोस हेचिंग का भी उज़ कर सकते हैं मोस्टी इसमें क्रोस हेचिंग का इसमें और क्रोस हेचिंग से हम काफी रिलिस्टिक और काफी अच्छी ड्रोप कर पाएंगे आप तो चलिए आप देखते हैं So guys, यह मेरे पाज सिंपल सा पैंच जो कि हमको मार्केट में इजली मिल जाता है टू रूपीज में इस पैंसे काफ़ी अच्छी हैचिंग हो जाती है क्योंकि इसकी निप काफ़ी पतली है अगर अपने लाइट एरियाज में हैचिंग करने है तो आपको बिल्कुल लाइट प्रेसर के साथ इस तरह से हैचिंग करने पड़ेगी बिल्कुल लाइट प्रेसर के साथ बिल्कुल भी प्रेसर का अप्लाई नहीं करना है और डार्क करने के लिए बस लाइट को बढ़ा दो अपने अप डार्क लगेगा cross hatching करने के लिए इसके opposite direction में भी हम lines लगा सकते हैं अगर pen से आपको shading करनी है, pen से कोई भी portrait draw करना है तो आपको इस method का use करना पड़ेगा इस से ही आप काफ़ अच्छी shading कर पाएंगे क्योंकि pen से shading तो होती नहीं है तो आपको hatching करने पड़ेगी बिल्कुल light pressure का use करके बिल्कुल slowly slowly बाकि आप अच्छे brand के pens का भी यूज़ कर सकते हैं जो कि especially pen drawing बनाने के लिए यूज़ होते हैं Steadler के fabric crystal के आते हैं तो आप उनका यूज़ कर सकते हैं So इसी तरह से hatching करके हमको complete drawing ड्रो करनी है और अगर dark area जे बिल्कुल तो थोड़े pressure का apply करके इस तरह की lines लगा सकते हैं अगर dark area जे तब ही अगर face में shading कर रहे हैं light to dark shading कर रहे हैं तो आपको light pressure का use करके hatching करनी है और अगर आपने इसमें highlight करनी है कोई भी white area जे उसको erase तो करनी सकते उसके लिए हमको white gel pen का use करना पड़ेगा या फिर आप कोई भी white pen का use कर सकते हैं काफी easily इसके उपर सी use जाएगा और आप काफी अच्छी highlight कर पाएंगे बस इसी तरह से हमने shading करनी है hatching का use करके इसी तरह से हमको complete portrait draw कर सकते हैं मैं भी आपको थोड़ा सा draw कर की दिखाता हूँ eyes और nose draw कर की दिखाता हूँ पहले आप outline draw कर लो कि जादा सही रहेगा मैंने Einstein वाले में सीधा draw किया था मैं try कर रहा था और काफी अच्छी से एक बारी में hatching का यूज करूँगा जहां पर dark area जोगे वहां पर थोड़ी dark hatching कर दूँगा जिस तरह से मैंने उपर दिखाया आपको shade करके और जहां पर light area जोगे वहां पर बिल्कुल light pressure का यूज करके बिल्कुल यह एक ही layer लगाऊंगा उपर से मैं ज्यादा cross hatching नहीं करूँगा अगर dark होगा तो ज्यादा cross hatching कर दूँगा जिस तरह से मैंने आपको पर दिखाया कोई ज्यादा मुस्किल method नहीं है बस आपके अंदर patience होना चाहिए क्योंकि इसमें time बहुत लगता है और observation अपने photograph को observe करना आना चाहिए कि कहां पर कितना dark है कहां पर कितना light है उसके coating आपने hatching करनी आनी चाहिए कफी मज़ा आता है pen से इस तरह से hatching करके draw करने में क्योंकि इसमें हमें एक ही pen का यूज़ करना पड़ता है बारवाई जैसे pencil में हमको sharp करना पड़ता है इसमें हमको sharp नहीं करना पड़ता है एक ही pen का यूज़ करके बस hedging करते रहो और draw करते रहो तो काफ़ी अच्छा लगता है कि अगर आपने अभी तक try नहीं किया है तो जो भी pen आपके पास हो आप किसी pen का यूज़ कर सकते हैं कर दो एक कि कुछ इस तरह है चरी करते हैं किसी भी face के ड्रो कर सकते हैं इस तरह के आपने बलिकल लाइट है टारली हैंजंगी जाहां पर अपने light है आपने इस यह पर देख सकते हैं मैंने बल्कुल light हैचिंग किया है और जहांपे dark है इस मोज के पास वाले जहां पर डार्क हैं, वहां पर बस डार्क हैचिंग की है, आइंस्टेन वाले स्केच वी मैंने इस पैन का भी यूज किया था, जो कि सैलो का है, यह मार्केट में इसलिए मिल जाएगा आपको, फाइब रुपीज का मिल जाता है यह, और इसकी निप बी काफी पतली है, और काफी अच्छी से हैचिंग होती है, यह जो स्केच है, आप देख सकते हैं, इसमें complete हैचिंग का यूज किया हूए है, और यह देखो, आप तो को लाइन दिख रही होंगी इसमें, तो completely, तो completely लाइन का यूज करके ही मैंने इसको ड्रॉ किया है, सब्सक्राइब इस तरह से किसी भी बॉल पैन का यूज करके काफी अच्छे से पोर्ट्रेट को ड्रॉ कर सकते हैं, बस जैसे कि मैंने आपको बताया, बिल्कुल लाइटली आपने हैचिंग करनी है, कोई भी आपको पास पैन हो, उसकी जो नीब है, अगर पतली होगी तो और भी ज्यादा अच्छे से, आप बिल्कुल पतली लाइन्स की हैचिंग कर पाऊगे, जो की काफी अधा रियलिस्टिक भी लगेगी, और अगर मोटी होगी तो ज्यादा अच्छे न लगेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर पतली होगी तो अच्छे से, आप काफी अच्छे हैचिंग कर पाऊगे, तो आपको यहड़ी होगा होगा, इसके लिए आपको आपकी नॉलेज होने की लिए आपको मेशनी में यहाँ आपको, क्यों को देदा हो अ जर्ष से करना पदली होगा, आपको यहाँ पन पहुट ना पर पाऊँग क्ले होगा होगा, में और भी वीडियो बनाऊंगा किस तरह से हमको हम पैन का उसकर कम्प्लीट पोट्रेट को टो कर सकते हैं कम्प्लीट भीडियो के दिखाऊंगा और फीचर भीडियो के दिखाऊंगा तो गाइस इस वीडियो में इतना ही I hope you enjoyed this video we'll see you in my next video so do practice do improve take care and thank you so much for watching